आपके माँ बाप आपको कामयाब होते देख के खुश होते हैं और उन्हें ये होता है कि हमारे बच्चे आज अपनी ज़िंदगी में कामयाब हैं, आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि आप अपने माता पिता का आशीर्वाद लेकर हर काम करते हैं। अगर आप ज़िंदगी में सही मायने से आगे बढ़ना चाहते हैं तो अपने माता पिता का आशीर्वाद लें, क्योंकि उनका आशीर्वाद अगर आपके सर पे होगा तो आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाएँगे। आपको कभी भी कोई मुश्किल नहीं आएगी, क्योंकि वो आशीर्वाद आपके माता पिता का आपके साथ है। और आप ईश्वर से भी आशीर्वाद लेंगे तो आप अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएँगे। कोई भी मुश्किल आपके रास्ते में नहीं आएगी, बल्कि आप कामयाब हो जाएँगे। अगर आप अपने माता पिता का आशीर्वाद नहीं लेंगे तो आप कभी भी अपनी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकते, कभी भी आप आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि आप उनका आशीर्वाद नहीं ले रहे हैं, आप उनकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं। अगर आप सच में कामयाब होना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आप अपने माता पिता का आशीर्वाद लें, उनकी आज्ञा का पालन करें, उनकी रिस्पेक्ट करें। आपको भी अच्छा लगेगा और उन्हें भी अच्छा लगेगा कि हमारे बच्चे हमारी रिस्पेक्ट करते हैं, हमारा कितना ध्यान रखते हैं। और आपके माँ बाप आपको दिल से आशीर्वाद देते हैं कि हमारे बच्चे अपने जीवन में आगे बढ़ें, कभी भी इनको कोई मुश्किल ना आए और अपने जीवन में हँसते खेलते रहें और कामयाब हो जाएँ। क्योंकि माँ बाप की उम्मीद अपने बच्चों पर होती है और उन्हें आस भी अपने बच्चों पर होती है कि वही हैं जो उनके साथ हैं और उनका ख्याल रखेंगे, उनकी रिस्पेक्ट करेंगे, उनके साथ प्यार से बोलेंगे, उनके साथ वक्त बिताएँगे। और बच्चों को भी सबसे ज़्यादा भरोसा अपने माँ बाप पर होता है कि यही हैं हमारे अपने, जो हमारे दुख सुख में हमारे साथ होते हैं, हमारे हर मुश्किल में हमारे साथ होते हैं और हमें इनका पूरा ख्याल रखना चाहिए, इनका हमें आदर करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए, इनके साथ कुछ वक्त बिताना चाहिए। इससे आपको भी अच्छा लगता है और आपके parents को भी अच्छा लगता है कि हमारे बच्चे हमारा कितना ध्यान रखते हैं। और बच्चों को भी अच्छा लगता है कि हमारे माँ बाप हमारा कितना ख्याल रखते हैं, हमारा कितना फ़िक्र करते हैं।
हर बड़ों से आप आशीर्वाद लें, क्योंकि बड़ों का लिया हुआ आशीर्वाद आपको जीवन में काम आता है, आपके जीवन को सफल बनाता है। आपके जीवन में कोई भी कठिनाई हो, कोई भी मुश्किल हो, वो जल्द हल हो जाती है, दूर हो जाती है और आपको अच्छा लगता है कि मेरे सर पे मेरे बड़ों का हाथ है और मैं इनके ही आशीर्वाद से आज यहाँ तक पहुँचा हूँ, कामयाब हुआ हूँ। और आपको भी कितनी खुशी होती है कि मेरे बड़े मेरे सर पर हाथ रखते हैं, मुझे आशीर्वाद देते हैं, मुझे कहते हैं कि तुम अपने जीवन में आगे बढ़ो, कामयाब हो और खुशी से अपना जीवन बिताओ। अच्छा लगता है ना जब आपके बड़े आपको ऐसा आशीर्वाद दें। आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है कि मेरे बड़े मुझे पूरी तरह सपोर्ट कर रहे हैं, मेरे साथ हैं। ईश्वर का भी आशीर्वाद लें। जब भी आप अपने काम पर जाएं, कहीं पे जाएं, तो ईश्वर का आशीर्वाद लेके जाएं, उसके चरणों के आगे आप माथा टेकें और उसका आशीर्वाद लें। हे ईश्वर, मैं अपने काम के लिए जा रहा हूँ, मुझे आज्ञा दो, मुझे आशीर्वाद दो कि मैं अपने जीवन में जो भी काम कर रहा हूँ उसमें सफल हूँ और मैं मेरे स, मेरे रास्ते में कोई भी मुश्किल हो उसका आप ही हल करना, मेरे साथ होना और मुझे हर मुश्किल से बचाना। ईश्वर आपके साथ होता है, हर मुश्किल से आपको बचाता है और आपको भी अच्छा लगता है कि मैंने ईश्वर का भी आशीर्वाद लिया है और मैं अपने जीवन में आगे बढ़ता जा रहा हूँ और जो भी मुश्किल है ईश्वर उसका हल निकाल देता है। क्योंकि आपके मन में यह विश्वास हो जाएगा कि अगर मैं कोई भी काम कर रहा हूँ या कोई भी काम करना चाहता हूँ, अपने बड़ों का आशीर्वाद लेकर करूँगा तो मैं अपने जीवन में कामयाब हो जाऊँगा, आगे बढ़ूँगा और मेरे जीवन में कोई भी मुश्किल होगी उसका भी हल निकल जाएगा। क्योंकि मुझे ईश्वर पे और अपने माँ बाप पर पूरा भरोसा है कि वो मुझे सच्चे दिल से आशीर्वाद देते हैं और मेरी कामयाबी के लिए प्रार्थना करते हैं और मुझ पर भरोसा करते हैं कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ और सबका भला कर रहा हूँ। किसी के साथ मैं बुरा नहीं बोल रहा, किसी के साथ मैं बुरा नहीं कर रहा। अगर आप हर किसी के साथ अच्छा करेंगे, अच्छा बोलेंगे, अच्छा व्यवहार करेंगे तो हर कोई आपको आशीर्वाद देगा, हर कोई आपकी प्रेस करेगा, आपके, आपकी कामयाबी की काम, कामना करेगा कि ये कितने अच्छे हैं, इनका स्वभाव कितना अच्छा है, ये हर किसी का भला भले के बारे में सोचते हैं और हर किसी का भला करते हैं, किसी को बुरा नहीं बोलते, किसी के बारे में बुरा नहीं सोचते और वही कामना करते हैं कि ये अपने जीवन में आगे बढ़े, इन्हें कोई मुश्किल ना आए और ये कामयाबी तक पहुंच सके।
आपको भी अच्छा लगता है कि मैंने किसी के साथ बुरा नहीं किया, किसी के बारे में मैंने बुरा नहीं सोचा, तभी ही मैं आज कामयाब हूँ, तभी ही मैं आगे बढ़ चुका हूँ और अपने जीवन में मैं खुश हूँ। हर किसी के आशीर्वाद की शक्ति होती है और माँ बाप के आशीर्वाद की शक्ति भरपूर होती है, क्योंकि उनके आशीर्वाद में ईश्वर से वो दुआ मांगते हैं कि हमारा बच्चा अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े और जो भी करे उसे कामयाबी मिले और अपने जीवन में खुश रहे। ऐसा आशीर्वाद अगर मिल जाए तो आप अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे। कभी भी आपको किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आप सच्चे दिल से अपने माँ बाप की रिस्पेक्ट करते हैं, उनके साथ बुरा नहीं बोलते, उनके साथ मिसबिहेव नहीं करते, बल्कि उनका पूरा ख्याल रखते हैं। और आपके माँ बाप खुश होते हैं कि हमने अपने बच्चों को अच्छे संस्कार दिए हैं, तभी ही हमारे बच्चे हमारे साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं और हमारी रिस्पेक्ट करते हैं। आप कभी इतनी अकड़ में ना हो कि मुझे किसी के आशीर्वाद की ज़रूरत नहीं, मैं जो भी हूँ अपने बल पे हूँ। नहीं, अगर आप ये सोचते हैं तो आपकी सोच गलत है, क्योंकि आपके माँ बाप हर वक्त आपको आशीर्वाद देते हैं। उनके दिल से यही दुआ निकलती है कि हमारे बच्चे हमारे हमारे लिए ही हैं और वो हमेशा ही दुआ करते हैं कि हमारे बच्चे कामयाब हों, अपने जीवन में आगे बढ़ें, कभी भी इनको कोई मुश्किल ना आए और ये जीवन को खुशमय जिएं। चाहे आप अपने माता पिता की रिस्पेक्ट ना करें, उनके साथ आप अच्छे से ना बोलें, उनके साथ आप वक्त ना बिताएं, पर तब भी माता पिता आपको आशीर्वाद देते हैं। तब भी आपके माता पिता आपकी भलाई मांगते हैं, ईश्वर से दुआ मांगते हैं कि हमारा बच्चा ज़िंदगी में कामयाब हो, उसे कोई भी मुश्किल ना आए। अगर आप अपने माता पिता का आशीर्वाद लेके जाएंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में सुखी होंगे, आपको कभी भी कोई दुख नहीं होगा और आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब होते जाएंगे। अगर आप अपने माता पिता का आशीर्वाद नहीं लेंगे तो आपके जीवन में दुख ही दुख होंगे, क्योंकि आप अपने माता पिता का आदर नहीं कर रहे, उनका सत्कार नहीं कर रहे, उनके साथ अच्छी तरह व्यवहार नहीं कर रहे, उनके साथ दो वक्त बैठ के कोई बात नहीं कर रहे।
अगर आप अपने माता पिता को दो वक्त देंगे, दो मिनट उनके पास आके बैठेंगे तो उन्हें अच्छा लगेगा। उन्हें ऐसा लगेगा कि हमारे बच्चे हमारा फिक्र कर रहे हैं, हमारे बारे में सोच रहे हैं, हमारा ख्याल रख रहे हैं। और आपको वो आशीर्वाद देंगे कि बेटा तुम जो भी करो अपने जीवन में आगे बढ़ो और कामयाब हो। कोई भी मुश्किल आएगी तो हम तुम्हारे साथ हैं और ईश्वर पर भरोसा रखो, ईश्वर का भी आशीर्वाद लो कि हे ईश्वर, मैं अपनी ज़िंदगी में जो भी करूं तुम मेरे साथ होना, मुझे हर मुश्किल रस्तों से बचाना और मुझ पर दया करना। और ईश्वर आपके साथ होगा, हर दम आपके बारे में सोचेगा और आपका ख्याल रखेगा। आप ये सोचते हैं कि मुझे अपने माता पिता के आशीर्वाद की कोई ज़रूरत नहीं, मुझे ईश्वर के आशीर्वाद की ज़रूरत नहीं, तो आपकी सोच गलत है। अगर आप कामयाब हैं तो इसके पीछे आपके माता पिता का आशीर्वाद है, क्योंकि वो चाहते हैं कि हमारा बच्चा कभी भी निराश ना हो, कभी भी दुखी ना हो, बल्कि वो अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी जिए, कामयाब हो और जो वो पाना चाहता है, जहाँ तक पहुँचना चाहता है, वो वहाँ तक पहुँचे। क्योंकि माँ बाप को बच्चों से कोई गिला नहीं होता, कोई शिकवा नहीं होता। चाहे बच्चे अपने माँ बाप की रिस्पेक्ट ना करें, उनके साथ दो वक्त बिताएं ना और उनके साथ सही ढंग से बात ना करें, पर माँ बाप तो समझते हैं कि ये हमारे अपने हैं, ये हमारे बच्चे हैं, चाहे आज हमारे साथ हमारा हाल नहीं पूछ रहे, हमारी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, पर हैं तुम्हारे अपने। पर तब भी उनके दिल में ये होता है कि हम अपने बच्चों की, हम अपने बच्चों को आशीर्वाद दें ताकि वो अपने जीवन में आगे बढ़ सकें और उन्हें कोई भी तकलीफ़ ना हो, कोई भी उन्हें जो भी काम करें उसमें रुकावट ना हो, बढ़ के आगे बढ़ते जाएं और अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएं। जो बच्चे अपने माता पिता का आशीर्वाद लेते हैं, ईश्वर का आशीर्वाद लेते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं और उनके साथ दो वक्त बैठकर अपना टाइम स्पेंड करते हैं, वो बच्चे अपनी ज़िंदगी में ज़रूर कामयाब होते हैं और कभी भी उनके रास्ते में मुश्किल नहीं आती, वो आगे बढ़ते रहते हैं और हरदम खुश रहते हैं, क्योंकि उन्हें ईश्वर पर और अपने माँ बाप पर भरोसा होता है कि हमारे माँ बाप हमारा ध्यान रख रहे हैं, हमें हर रोज़ आशीर्वाद देते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और कामयाब हो। और बच्चे भी अपने माता पिता को पूरी इज्जत देते हैं, पूरा सम्मान देते हैं और वही ही ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं।
अगर आप अपने माता पिता का ख्याल रखेंगे, उनकी रिस्पेक्ट करेंगे तो आपको वो दिल से दुआ देंगे, दिल से आपको आशीर्वाद देंगे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ते रहेंगे और खुश रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.